नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ सीमा और आप सभी को आज के पंद्रह अगस्त की या स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। Happy independence day guys. तो आज इंडिपेंडेंस डे है, स्वतंत्रता दिवस है, इसी की थीम ध्यान में रखते हुए हमने आज बनाए हैं इस तरह के तिरंगा मोदक। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी तो है, लेकिन दिखने में भी बहुत ही खूबसूरत है। तो आप इस गणपति में गणेश चतुर्थी के टाइम पर इसे ज़रूर बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं और बिना गैस जलाए बस पाँच मिनट के अंदर ही आपके ये मोदक तैयार हो जाते हैं। तो आज ये जो मोदक की रेसिपी है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। उसे आप instant modak भी कह सकते हैं। फटाफट से पाँच या सात मिनट में आपके ये बनकर भी तैयार हो जाएंगे। तो चलिए ये एक प्यारे से तिरंगा मोदक बनाना शुरू करते हैं। और ये वीडियो और रेसिपी आपको अच्छी लगती है, पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये तिरंगा मोदक बनाने के लिए हमने लिए है यहाँ पर तीन चौथाई थ्री फोर्थ कप काजू या कैशू नट्स। तो यहाँ पर ये ग्राम्स में अगर मेजर करेंगे तो ये करीबन डेढ़ सौ ग्राम के करीब है। तो इसे हमें रोस्ट वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हम डायरेक्टली इसे इस तरह से छोटे वाले मिक्सी जार में डाल देंगे और इसकी एक फ़ाइन पाउडर तैयार कर लेंगे, जैसे हम लोग काजू कतली के लिए तैयार करते हैं। लगातार मिक्सी को नहीं चलाना है, दो दो मिनट बंद करके रुक रुक के आपको इसे चलाना है, तभी आपकी इस तरह से एकदम फाइन पाउडर तैयार होगी और जो काजू है उसमें से ऑयल भी बाहर निकल कर नहीं आएगा। हमारी ये फाइन पाउडर यहाँ पर बनकर तैयार है। अब इसके बाद मैंने ली है यहाँ पर एक प्लेट और इसमें जो हमने ये काजू की पाउडर अभी बनाई है उसे डाल देंगे। ये मोदक खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं गाइस, जैसे काजू कतली की टेस्ट आती है सेम उसी तरह से, और बिना गैस जलाए पाँच मिनट में ही आप इसे तैयार कर सकते हैं। गैस की भी यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर इसे स्वीटनेस देने के लिए हमने ली है one fourth cup powder sugar या पिसी हुई चीनी। चीनी को आपको अच्छी तरह से छान कर यूज़ करना है, क्योंकि जो चीनी के मोटे वाले दाने होते हैं वो खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। या आप यहाँ पर आइसिंग शुगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने चार चम्मच ली है मिल्क पाउडर। इससे खोए का टेस्ट हमारे मोदक में आएगा। तो मिल्क पाउडर यहाँ पर ऑप्शनल है, अगर है तो डाल दीजिए। आधा छोटी चम्मच इलायची की पाउडर भी इसमें डाल दी है फ्लेवर के लिए। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। इसमें पानी या दूध अभी से ही डालने की ज़रूरत नहीं है। इससे पहले इस तरह से ड्राई ही हमें मिक्स करना होगा ताकि जो ये चीनी वगैरह है वो इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और हाँ, यहाँ पर आप चीनी या जो पाउडर शुगर हमने यहाँ पर यूज़ की है वो अपनी स्वीटनेस के हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। तो यहाँ पर दो छोटी चम्मच मैंने इसमें दूध ऐड कर दिया है। दूध एकदम से ही बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि ये मिक्सचर फिर बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, तो मोदक अच्छी तरह से शेप नहीं होल्ड कर पाएंगे। तो दो चम्मच दूध डालने के बाद और एक चम्मच मैंने नॉर्मल जो स्टील का छोटा वाला चम्मच होता है उससे तीन छोटी चम्मच दूध इसमें मिलाकर अच्छी तरह से इसका एक डो तैयार कर लेंगे।
तो डो हमारा यहाँ पर तैयार है, देख सकते हैं थोड़ा सा हार्ड ही मैंने इसे रखा है। अब हमारा जो ये डो है उसके हमें चार हिस्से करने हैं। तो जो सबसे लास्ट वाला हिस्सा होता है वन फोर्थ, उसे हम लोग निकाल लेंगे और आधा हिस्सा है उसे वाइट कलर में रखेंगे। तो वन फोर्थ जो हिस्सा है उसे दो पार्ट में हम लोग इस तरह से डिवाइड कर लेंगे, देख सकते हैं। और जो वाइट वाला हमारा डो है काजू का, उसे हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में रखेंगे। तो ये जो दो है उसे हम लोग ऑरेंज कलर और ग्रीन कलर में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पर एक से दो चुटकी मैंने लिया है ऑरेंज फूड कलर और इसमें डाल देंगे ग्रीन फूड कलर। अगर आपके पास जेल फूड कलर्स है तो वो भी आप इसमें दो या तीन ड्रॉप्स डाल सकते हैं। अब ये कलर डालने के बाद हम लोग इसका एक स्मूथ डो तैयार कर लेंगे। इस कलर को अच्छी तरह से मिलाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है दो से तीन ड्रॉप्स दूध और इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि ये पूरा कलर एकदम ऑरेंज हो जाए और ये जो दूसरा कलर हमने लिया है तिरंगा के लिए वो एकदम ग्रीन हो जाए। तो इस तरह से आपको मिक्स करना है। देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ऑरेंज कलर तैयार है और बहुत ही ज़्यादा ये खूबसूरत लग रहा है। कलर भी बहुत ज़्यादा ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ऑरेंज और ग्रीन कलर का जो डो था सेम उसी तरह से मैंने उसे तैयार कर लिया है। अब हमने लिया है यहाँ पर एक मोदक का मोल्ड, मोदक का सांचा। तो ये किसी भी तरह के ग्रोसरी शॉप में आपको मिल जाएगा। अगर ये नहीं भी है तो आप हाथ के ऊपर भी ये मोदक आराम से बना सकते हैं, इसे शेप दे सकते हैं। तो सबसे पहले मोदक में ऊपर की तरफ इस मोल्ड में हम लोग डाल देंगे ये ऑरेंज कलर। इस तरह के बॉल्स अगर आप बनाते हैं तो ये बहुत ही आसानी से हो जाता है। आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाने की ज़रूरत नहीं है। ऊपर की तरफ सिर्फ आपको मोल्ड में ये जो हमने डो तैयार किया है मोदक का उसे इस तरह से प्रेस करना है। अच्छी तरीके से अगर प्रेस करेंगे तो आपका जो मोदक है वो परफेक्ट शेप इसका होल्ड कर पाएगा, जो कि ये मोल्ड का शेप है। वाइट कलर हमने थोड़ा सा ज़्यादा इसमें डाला है, जो वाइट कलर का डो था वो, क्योंकि वो बीच में सेंटर में आता है तो और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। और वाइट के बाद हमने फिर से लगा दिया है यहाँ पर ग्रीन कलर का डो। यहाँ पर घी वगैरह लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है गाइस, हमने इसमें घी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है। और बिना गैस जलाए पाँच या सात मिनट में ये मोदक तैयार हो जाते हैं। तो आप अगर गड़बड़ी में हैं, गणपति बापा के लिए प्रसाद बनाना चाहते हैं तो इस तरह के फटाफट से बनने वाले मोदक आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। आज भी इन्हें ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, नहीं तो आने वाले गणपति के सीज़न में ये भी इसे ज़रूर बना सकते हैं। तो देख सकते हैं हमारा ये बहुत ही प्यारा सा क्यूट सा तिरंगा मोदक बनकर तैयार है। और ये जो मोल्ड है उसमें से बहुत ही आसानी से निकल कर भी आता है। हमने किसी भी तरह का घी या तेल इसमें अंदर की तरफ नहीं लगाया था।
तो इस तरह के मोदक आप ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपके ये मोदक कैसे बने। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, आप लोगों को ये ज़रूर पसंद आएंगे। और हाँ, इसी तरह के मोदक, मिठाई या स्वीट्स आप गणपति फेस्टिवल्स में बनाना चाहते हैं तो उसका प्लेलिस्ट या उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो वहाँ पर जाकर आप उन्हें चेक कर सकते हैं। क्योंकि गाइस अभी बाहर का माहौल ऐसा है तो हम लोग बाहर की मिठाइयाँ ला नहीं सकते और लाए भी तो उन्हें खाना हमारी हेल्थ के लिए नहीं है। तो इस तरह की मिठाई, स्वीट्स, बर्फ़ी घर पर ही तैयार करें तो हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छा रहेगा। बहुत ही अच्छी तरीके से हम लोग घर पर ही मिठाइयाँ तैयार कर सकते हैं, बिल्कुल घर के ही सामान से वो बन जाती है, तो उन्हें ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। और आप अगर ये तिरंगा मोदक भी बनाना चाहते हैं तो आज के इस पंद्रह अगस्त के मौके पर आप इन्हें ज़रूर बना सकते हैं। तो आपके मोदक कैसे बने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और अच्छे लगे हैं हमेशा की तरह ये वीडियो, ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी है, पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर आप नए हैं, पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो इसे ऐसी प्यारी प्यारी और बहुत ही आसान सी रेसिपीज़ देखने के लिए सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सब्सक्राइब का बटन दबाकर साथ में जो बेल आइकन या घंटी का बटन है ना, उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, क्योंकि जब भी मैं चैनल पर नया वीडियो, नई रेसिपी अपलोड करूँगी उसका सबसे पहले का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचेगा। तो ये दूसरा भी मोदक मैंने इसी तरह से तैयार कर लिया है। इस पूरे थ्री फोर्थ कप काजू से हमारे सात मोदक इस साइज़ के तैयार हो जाते हैं। अगर आपका मोल्ड थोड़ा सा छोटा है तो आठ या दस भी मोदक इससे तैयार हो जाते हैं। तो आपको जितने मोदक बनाने हैं उस क्वांटिटी के हिसाब से आप लोग यहाँ पर काजू का जो पोर्शन है, काजू की क्वांटिटी है वो बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा दूसरा भी तिरंगा मोदक तैयार है और बहुत ही ज़्यादा ये खूबसूरत लग रहे हैं। तो इसी तरह से मैं बाकी के भी सारे मोदक हैं, तिरंगा मोदक है, उन्हें तैयार कर लेती हूँ और बाद में आपके सामने उन्हें लाती हूँ, आपके सामने उसे सर्व करती हूँ। गणपति बापा को ये मोदक का प्रसाद बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो उन्हें आप ज़रूर बनाइए। फिलहाल मैंने यहाँ पर सिर्फ पाँच ही मोदक तैयार किए हैं और थोड़ा सा डो बच गया है, उसे भी इसी तरह से मैं मोदक तैयार कर लेती हूँ। तो आपको ये मोदक की रेसिपी कैसी लगी ज़रूर इन्हें ट्राई कीजिए, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं और ख़ास करके बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। Thanks for watching guys, take care.